इस वीडियो में बताई गई सारी जानकारी पब्लिक प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध है। इसमें ऐसी कोई जानकारी नहीं दी गई है जिससे हमारे सुरक्षा बलों की गोपनीयता भंग होती है। Defence Detective सेना का सम्मान करता है और उन्हीं जानकारियों के आधार पर काम करता है जो सार्वजनिक रूप से मौजूद हैं।
नमस्कार दोस्तों, Defence Detective के एक और एपिसोड में आपका स्वागत है। मैं हूं आलोक। आपको आज पहले ही बता देता हूं कि आज का ये वीडियो थोड़ा सा लंबा रहने वाला है, क्योंकि आज का टॉपिक इतना जबरदस्त है और मेरे पास इस पर बताने के लिए बहुत कुछ है। तो इस वक्त पूरे पाकिस्तान में एक शब्द ने तहलका मचा रखा है और ये शब्द पता है क्या है? ये शब्द है रॉ। जी हां, भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ। कहा तो यहां तक जा रहा है पाकिस्तान में कि वहां की सियासत में रॉ इस कदर घुस गई है कि पूछिए मत, चारों तरफ बस रॉ के ही चर्चे हैं।
हमारा सबसे बड़ी ट्रेजेडी ये है कि पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज में रॉ के एजेंट्स हैं। एमक्यूएम के बारे में तमाम ताल्लुकात उनके रॉ से एक्सपोज्ड हैं। महमूद खान अचकजई एक इंडियन एसेट है, रॉ के लिए काम कर रहा है। फजलुर रहमान उस, उसकी लॉयल्टीज कॉम्प्रोमाइज है। और जो पाकिस्तानी प्राइम मिनिस्टर है उन और जो पॉलिटिकल गवर्नमेंट इस वक्त है उनकी, उनके बारे में तो कोई कहने की बात नहीं रह गई कि उनके क्या ताल्लुकात हैं पाकिस्तान के दुश्मनों के साथ और रॉ के साथ। और जैसे हमारे पहले दोस्त ने कहा कि अब तो इमरान के बारे में भी डाउट्स क्रिएट हो रहे हैं कि वो लंदन किस लिए गए थे। सो द पॉइंट इज कि जब ये आप बिट्रेल तो हमारे अंदर है।
पाकिस्तान की सियासत में रॉ की घुसपैठ का नतीजा ये हुआ है कि पाकिस्तानी सरकार छोड़िए, इमरान खान नियाजी को छोड़िए और उनकी जो फौज है उसको भी छोड़िए, आईएसआई जिसे वो दुनिया की नंबर वन एजेंसी वहां के लोग बताते हैं, सो कॉल्ड नंबर वन एजेंसी, वो भी पूरी तरह बौखला गई है। और बौखलाहट इतनी है कि तीन बार पाकिस्तान के प्रधानमंत्री रह चुके नवाज शरीफ को उन लोगों ने गद्दार घोषित करना शुरू कर दिया है।
पिछले मंगल वाले दिन जिस एम्बेसी में लंदन में जाके आपने मुलाकातें की हैं, जितने बजे की हैं, हमें सब पता है। हमने धोती आपकी उठा दी तो मसला बन जाना है। ना करें पाकिस्तान की, पाकिस्तान को इस तरह बेइज्जत ना करें।
एजेंसियों के एहलकारों पर मुश्तमिल जेआईटी बनी। अंदाजा कीजिए, जेआईटी बनी, सबूत तो किसी के खिलाफ कुछ ना था, लेकिन प्रोपेगेंडा मशीनों के हाथों हमें और मुझे भी गद्दार और मुल्क दुश्मन ठहरा दिया गया।
अपनी पोल खुलते देख आईएसआई बौखला गई और उसने फौरन इमरान खान नियाजी की सरकार को काम पर लगा दिया। जाहिर है जो बंदा पोल खोल रहा है उसे गद्दार करार दो, उसे भारत का एजेंट करार दो, भारत के इन्वॉल्वमेंट बता दो, जिससे पहले से ही उनके झांसे में रह रही आवाम को उनकी बातों पर पूरी तरह यकीन हो जाए।
नवाज शरीफ अमृतसर से, इसे पता है पग क्या होती है।
पग आप अपने सर पे अपनी बेटी की शादी पे उसकी पहनते हैं जो सबसे गैरतमंद और आपके साथ कटने मरने को तैयार होता है, जिसकी आपकी और जिसकी इज्जत सांझी होती है, वो चौधरी आपको पग भेजता है तो आप उसकी पग पहनते हैं। ये चौधरियों का खासा और नवाज शरीफ ने यह पैगाम भेजा था, ये मोदी दी भेजी हुई पग ਜਦੋਂ ਇਹ ਗੱਦਾਰ ਪਾਏਗਾ ਸਿਰ ਤੇ, ਤੇ ਇਹ ਪੈਗਾਮ ਦੇਗਾ कि मेरी तेरी इज्जत ਵੰਡੀ हुई है, मैं तेरी इज्जत ਲਈ ਮਰਾਂਗਾ तो तू मेरी इज्जत ਲਈ मरेगा। आज आप हमें बताते हैं कि हमारे दिफाई इदारे ठीक नहीं है और पैगाम आप ये लाल रंग की पगें पहन के ये देते थे।
मौलाना फ़ज़लुर रहमान भी गद्दार हो गया है, नवाज शरीफ भी गद्दार हो गया, मरियम नवाज शरीफ भी गद्दार हो गई है और मरियम नवाज शरीफ के खाविंद के खिलाफ तो मुकदमा भी दर्ज हो गया गद्दारी का। मैं सदके जाऊँ, ठीक हो गया जी। ज़ाहिर है कि अब मसला क्या है, उसमें मसला ये बनता है कि मेरा एक फ़िक्रा है बड़ा मशहूर मारूफ जो मैं कहा करता हूँ, मैंने बाकायदा इसको रजिस्टर करवाया हुआ है कि लम्हा मौजूद में, ठीक है, चारों शरई ऐब में से जो ऐब ये कर रहे होंगे बाऐन ही उसी वक्त उसका इल्ज़ाम दूसरे पे लगा रहे होंगे। ठीक है। अब वो पता चला जी लक्ष्मी मित्तल साहब का जो दामाद है वो तो पैसे वैसे देता रहा है और उसी के पैसे जो हैं वो छुपाने के लिए हम जो है इलेक्शन कमीशन के अंदर भागते फिर रहे हैं। गुज़िश्ता कई सालों से हमने वहाँ पे समाअत नहीं होने दी क्योंकि वो होना वाना कि ये लाडला है, जो कुछ कहेगा उसके मुताबिक उसको फैसले लिख के दे दिए जाएंगे, पहले नहीं हुआ। ठीक है ना। कैलबरी के फोंट में ही बनी गाला की डीट थी और कैलबरी के फोंट में ही नवाज शरीफ की डीट थी, जो तेरे हुस्न में, जो तेरी जुल्फ में पहुंची तो हुस्न कहलाई, वो तीरगी जो मेरे नामा स्याह में थी, वही कैलबरी जो था वो मुअज़्ज़ज़ हो जाता है। सारे यूथिये, यूथियों के सरपरस्त, यूथियों के मैन्युफैक्चरर सारे उसको चूम के आंखों को लगा लेते हैं जब वो बनी गाला की डील होती है। उसी कैलिबरी फोन के अंदर दो साल बाद, बल्कि कई साल बाद जब डील होती है वो एवनफील्ड की, तो उसके ऊपर काफर काफर गद्दार गद्दार भारत की एजेंट और रा का एजेंट डिक्लेयर कर देते हैं। तो वो फिर यही होता है।
वाह भाई, ये तो वही बात हुई कि भाई खुद से अपना घर संभल नहीं रहा तो दूसरे के ऊपर आरोप लगा दो। इमरान खान नियाजी की सरकार की तरफ से ये सब कुछ इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि उन्हें पता है कि अगर नवाज शरीफ चौथी बार देश के पीएम बन गए तो आईएसआई और फौज दोनों की मनमर्जी नहीं चलने वाली, इसलिए बेहतर है कि पहले से ही उसे India का एजेंट करार दो।
किसी को कोई डाउट है कि India पाकिस्तान को तोड़ना चाहता है, India पाकिस्तान की फौज पे हमला करके फिफ्थ जनरेशन वॉर के थ्रू पाकिस्तान को तोड़ना चाहता है और जब उनको पता है कि पाकिस्तान की फौज कमजोर होगी तो पाकिस्तान कमजोर होगा। 1971 में वो एक दफा हमें नुकसान पहुंचा चुका और उसका कन्फेशन ढाका के अंदर मोदी जो है वो कर चुके कि 1971 में India ने किस तरह से पाकिस्तान को दो लख्त किया। हमारे मुल्क के खिलाफ दिन रात साजिशें की जाती हैं। कभी वो बलूचिस्तान के अंदर India साजिशें बुनता है, कभी वो कराची के अंदर बुनता है, कभी शिया सुन्नी फसादात कराने के लिए। अभी रिसेंटली हमारी जो बहादुर और समझदार इंटेलिजेंस एजेंसीज हैं उन्होंने रिसेंटली एक नेटवर्क क्रैकडाउन किया है जो शिया उल्मा और सुन्नी उल्मा की हलाकत करा के मुल्क में शिया सुन्नी फसादात India बर्पा करवाना चाहता था।
आप जानते हैं कि अवाम की हमायत से कोई जमहूरी हुकूमत बन जाए तो किस तरह उसके हाथ पांव बांध दिए जाते हैं और किस तरह अवामी नुमाइंदों की तज़लील और तहकीर होती है, किस तरह किरदार कुशी का एक मुनज़्ज़म सिलसिला शुरू हो जाता है, किस तरह कौमी मफाद के ख़िलाफ़ किसी सरगर्मी की निशानदेही करने पर उन्हें मुल्क दुश्मन और गद्दार करार दे दिया जाता है। खुलासा ये है कि यहाँ या तो मार्शल लॉ होता है या फिर मुंतखब मुंतखब जमहूरी हुकूमत से कहीं ज़्यादा ताकतवर पैरेलल यानी मुतवाज़ी हुकूमत कायम हो जाती है। एक पैरेलल निज़ाम चलता है। दुख की बात यह है कि अब मामला स्टेट विद इन द स्टेट से आगे निकलकर स्टेट अबव द स्टेट तक जा पहुंचा है। अवाम के हक हुक्मरानी को तस्लीम ना करने और नतीजतन मुतवाज़ी यानी पैरेलल हुकूमत का मर्ज ही हमारी मुश्किलात का और हमारे मसाइल की असल जड़ है।
आज मैं पाकिस्तान के बिजनेसमैन से ये पूछना चाहता हूं, क्या आप में से कभी कोई India जाकर बगैर वीजे के इंडियन प्राइम मिनिस्टर से मिला है? क्या आप में से कभी कोई इंडियन प्राइम मिनिस्टर से मिल सकता है इस तरीके से कि आप उतरें और आपको सीधा उनके जो कोई भी हिल या किसी भी स्टेशन पे वो छुट्टियां मना रहे हो? क्या पाकिस्तान का एक बिजनेसमैन मुझे, मुझे ये बता सकता है कि इन तिहत्तर सालों में उसको ये एक्सेस मिली है India में?
ये वो तस्वीर है जो हमारा मुंह चढ़ाती है। नवाज शरीफ साहब ने जब कश्मीर में हुर्रियत के लीडरों से मिलने से इनकार किया और इस टब्बर से मिला, ये कौन सा टब्बर है ये मैं आपको दिखाता हूं। अगर ये सिर्फ बिजनेसमैन हो तो आप तब भी हजम कर लें, अगर ये टब्बर सिर्फ बिजनेसमैन हो तो मैं फिर भी इस बात को डाइजेस्ट कर लूं, लेकिन ये टब्बर इंडियन एस्टेब्लिशमेंट के लिए किस तरह से काम करता है वो मैं आपको दिखाता हूं। यह है सज्जन जिंदाल का ट्वीट। जैसे ही आपके सामने पठानकोट का जो वाकया हुआ, उसने फौरी तौर पर पाकिस्तान को दो हिस्सों में नैरेटिव वाइज तकसीम किया। उसने कहा जब पाकिस्तान और India की पॉलिटिकल लोग इकट्ठे होने की कोशिश करते हैं, पाकिस्तानी एजेंसीज मीन पाकिस्तानी फौज, पाकिस्तानी आईएसआई हमले करवा देती है ताकि इकट्ठे ना हो सकें। वही नैरेटिव जो नवाज शरीफ बार बार कहता है, वही बात जो नवाज शरीफ बार बार कहता है कि हमारी फौज हमें हुकूमत नहीं करने देती, हमें फैसले नहीं करने देती। ये वो लाइन है जो नवाज शरीफ के आका लिखते हैं, ये बोलता है।
दरअसल लंदन में एक भारतीय डेलीगेशन से नवाज शरीफ की मुलाकात हुई, उसके बाद पूरे पाकिस्तान में तहलका मच गया और ये जो सब कुछ आप मीडिया पर देख रहे हैं ये उसी मुलाकात का नतीजा है। फौज और आईएसआई और उनके पैसों पर पल रहे कुछ मीडिया संस्थान भी नवाज शरीफ को गद्दार साबित करने में जुट गए हैं।
इन्होंने कहा हमारे पास वो डेलीगेशन हिंदुस्तान से जो आए थे led by Doval, Four Seasons hotel में उन्होंने ठहरा था और उनके हमारे पास नाम है, और वो फोर सीजन्स होटल में किसको मिले? एक तो वो हसन या हुसैन, पता नहीं क्या कौन सा है वो शरीफ को, और दूसरा मुझे नहीं पता, I am not clear कि नवाज को भी मिले।
हुसैन नवाज, एस
अगर अगर नवाज शरीफ को नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर India का और उसकी डेलीगेशन या उसका रिप्रेजेंटेटिव फोर सीजन्स होटल में सीक्रेटली मिला है, मुझे और कोई प्रूफ नहीं चाहिए।
हम्म
I am sorry, मुझे कोई प्रूफ नहीं चाहिए कि उन्होंने क्या बातें की। The meeting is enough.
अच्छा,
ये गद्दारी है, out and out, circumstantial evidence. नहीं तो क्या बात किया था वेडिंग, वो उन्होंने डिस्कस किया था वेदर।
देखिए, शहबाज गिल साहब ने तो ये भी कहा था कि सत्तर रुपए किलो चीनी मिलेगी।
वो तो अवाम को नहीं मिली। शहबाज गिल साहब ने तो अभी ये भी कहा था कि मरियम नवाज ने खोखर पैलेस में मुलाकात की थी, फिर उन्होंने कहा सैफ खोखर ने जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, तरदीद की है, तो उन्होंने कहा नहीं वो और खोखर पैलेस था।
हम्म। तरदीद कर दी। हम्म।
ये सर सियासी चीज़ें होती है। मेरा सवाल ये है कि पहली बात तो ये कि नवाज शरीफ की मुलाकात तो का तो वो भी नहीं कह रहे, वो कह रहे हैं कि जी ये मुलाकात जो है नवाज शरीफ के बेटे ने की है, हुसैन नवाज ने की है।
हम्म। हम्म। जी।
मैं ये कहता हूँ कि जिसने भी की है, अगर वाकई ये मीटिंग की है, मैं
अच्छा।
लेकिन उन्होंने वैसे ये भी बताया कि सिफारत खाने में अलग से नवाज शरीफ साहब की भी मुलाकात हुई है।
सो हाँ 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 मैं अब सुन लें, मैं कहता हूँ जिसने भी की है, अगर सफारत खाने में भी मुलाकात हुई है तो फिर तो तमाम सबूत होंगे ना, वहाँ तो सीसीटीवी कैमरास ये वो हर चीज़ होती है।
हम्म। हम्म। कैमरे भी होंगे। बिल्कुल।
ये तो नहीं है कि बरतानवी सफारत खाना और उसमें कोई चीज़ ही नहीं।
अच्छा चलें, लंदन को तो छोड़ें, आप फरमा रहे हैं कि लाहौर में आए एक रा का एजेंट आया और मिल के चला गया मरियम नवाज शरीफ से खोखर पैलेस के अंदर, ठीक है, मिल के चला गया। तो हैं, किसके ताउन से आया, किसने एंट्री लगाई, किसने एग्जिट लगाई? अगर बगैर एंट्री एग्जिट के आया तो कैसे आया, किस रास्ते से गुजर के आया और गया कैसे? सर दिफा तो हमारा मजबूत हाथों में है, ठीक है ना, मतलब नंबर वन अदारे हैं आप दुनिया की ऐसी तैसी यार। वो आया, आके मिला, मिल के चला भी गया। ये इसने बिल्कुल दादाजी की बेल्ट पहनी हुई है।
अच्छा, मुझे तो ना हंसी आ रही है। हंसी इसलिए आ रही है क्योंकि अब आप सोचिए कि ये जो कीबोर्ड के वॉरियर हैं पाकिस्तान के, जो इंटरनेट पर धड़ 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 जंग लड़ते रहते हैं भारत के खिलाफ, उनके मुताबिक जो ये पाकिस्तानी एजेंसी है आईएसआई, वो दुनिया की नंबर एक एजेंसी है। मतलब आ, उसके सामने कोई एजेंसी नहीं है, ना यूएसए की है, ना अब रॉ की तो पूछिए ही मत। लेकिन अब बताइए कि भाई रॉ का बंदा लाहौर में उनकी नाक के नीचे जाके मरियम नवाज से मिलके आता है। अब आप बताइए फिर काहे की नंबर वन एजेंसी भाई? अच्छा चलिए मान लेते हैं कि जिस नवाज शरीफ को आप कह रहे हैं कि वो रॉ का एजेंट है, तो भाई एक बात बताइए कि रॉ का एजेंट होते हुए देश का वो पीएम तीन तीन बार बन जाता है और आपको पता नहीं चलता। अब जाके जब इलेक्शन करीब है तो अब आपको जाके पता चल रहा है कि रॉ की पाकिस्तान की POLITICS में इतनी ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट है। <laughs> तो यार ये बताइए तो भाई काहे की नंबर वन एजेंसी है आपकी आईएसआई भाई, काहे की नंबर वन एजेंसी है? पूछिए अपनी एजेंसी से कि भाई रॉ का एजेंट तीन तीन बार पीएम कैसे बन जाता है।
कि किस तरीके से खटमोंडो नेपाल में आपने मोदी के साथ एक होटल के कमरे में अंदर वाला दरवाजा जो लिंक्ड डोर होता है उसके थ्रू जानबूझ के दो कमरे दो नामों पे बुक करवाए गए। एक में मोदी पहुंचा, दूसरे में आप पहुंचे, दरमियान वाले दरवाजे में से गुजर के आपकी मुलाकात हुई। वजह क्या थी? आप उनको ये प्रिटेंड कर रहे थे मेरी आर्मी India के साथ पीस नहीं चाहती, सेबोटाज कर देगी, मैं आर्मी से डर के अकेला आपसे मिल रहा हूं और ताकि मैं पीस कायम कर सकूं India और आपके दरमियान में। यह है मोदी साहब का ट्वीट कि I am personally touched by Nawaz Sharif Saab's gesture of welcoming me at Lahore airport and coming to the airport when I left. क्या करना चाहता था मोदी? मोदी दुनिया को दिखाना चाहता था मैं पाकिस्तान से मिलना चाहता हूं, पाकिस्तान मुझसे इंगेज नहीं होना चाहता। हम पाकिस्तान से मिलना चाहते हैं, पाकिस्तान का नवाज शरीफ भी मिलना चाहता है, वो तो मुझे बगैर वीजे बुला लेता है, मुझे एयरपोर्ट पे भी रिसीव करने आता है।
तो मैं कह सकता हूँ कि जहाँ तक नवाज़ शरीफ साहब का ताल्लुक़ है, उनकी यकीनन ख्वाहिश थी कि मोदी के साथ उनके ताल्लुकात बेहतर हों, इक्वेशन अच्छी बने और साथ साथ उनका ख़्याल यही था कि शायद ये जो उनकी दोस्ती है ये पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो ताल्लुकात हैं उस पर मुस्बत अंदाज़ से असर करे।
जी हाँ, नवाज शरीफ ने हमेशा ये कोशिश की है कि भारत और पाकिस्तान दोनों देशों के संबंध सुधरें, दोनों देशों में भाईचारा बढ़े। अब्दुल बासित भारत में पाकिस्तान के हाई कमीशन रह चुके हैं। उन्होंने यहां पे करीब नई दिल्ली में करीब साढ़े तीन साल गुजारे हैं और उनसे बेहतर नवाज और मोदी के रिश्ते को कोई समझ नहीं सकता। अगर गद्दारी की बात होती तो अब्दुल बासित उसे बताने में जरा भी नहीं हिचकिचाते, लेकिन उन्होंने साफ साफ कहा कि नवाज शरीफ को गद्दार कहना गलत है।
नवाज़ शरीफ साहब का जहाँ तक ताल्लुक़ है नाज़रीन, मैं चूँकि उनको कम अज़ कम भारत के हवाले से ज़रूर जानता हूँ और चूँकि मैंने साढ़े तीन साल न्यू दिल्ली में काम किया और मैंने उनको या उनकी पॉलिसीज़ को बड़े करीब से देखा। जहाँ तक मोदी से उनके ताल्लुकात की बात है, वो भी मैं जानता हूँ कि किस हद तक थे या उनकी नौइयत क्या थी, लेकिन मैं फिर भी इस पोजीशन में नहीं हूँ कि किसी को गद्दार कहूँ, क्योंकि गद्दार का जो लफ्ज़ है बड़ा स्ट्रॉन्ग है और जब तक आपके पास ऐसे सबूत मौजूद ना हों जो कि इर्रिफ्यूटेबल हों, जिनको कोई डिनाई ना कर सके, तो कम अज़ कम मेरे पास तो ऐसे कोई सबूत नहीं हैं जिनकी बुनियाद पे मैं किसी या नवाज़ शरीफ साहब को भी गद्दार वतन कहूँ।
दरअसल पाकिस्तानी फौज और आईएसआई के लिए इमरान खान नियाजी की सरकार कठपुतली की तरह काम कर रही है। पाकिस्तानी सरकार का कंट्रोल पूरी तरह फौज के हाथों में है। नवाज पीएम बन गए तो लोकतंत्र मजबूत होगा, लोकतंत्र मजबूत होगा तो फौज और आईएसआई की मनमर्जी नहीं चलेगी, क्योंकि फौज को तो सत्ता का खून शुरू से ही मुंह लगा है। इतनी आसानी से पावर अपने हाथों से कैसे जाने दे सकते हैं? और नवाज शरीफ जिस तरह की भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं, उससे साफ है कि उनके सत्ता में आते ही फौज और आईएसआई के पास पावर नहीं रहने वाली।
पाकिस्तान के बच्चे बच्चे की जुबान पर है कि तिहत्तर साल तारीख में एक बार भी किसी मुंतखब वज़ीर आज़म को अपनी पांच साल की आईनी मुद्दत पूरी नहीं करने दी गई। हर डिक्टेटर ने औसतन नौ साल गैर आईनी तौर पर हुकूमत की, जबकि अवाम के वोटों से मुंतखब वज़ीर आज़म को औसतन दो साल से ज़्यादा का अरसा शायद ही मिला हो। हमारी तारीख में तकरीबन तैंतीस साल का अरसा फौजी आमरियत की नज़र हो गया। यहाँ सिर्फ एक डिक्टेटर पर मुकदमा चला, खसूसी अदालत बनी, कार्रवाई हुई, उसे आइन और कानून के तहत सजा सुनाई गई, लेकिन क्या हुआ? मैं पूछना चाहता हूं, क्या हुआ? क्या मुजरिम गिरफ्त में आ गया? क्या सजा मिली? ये सब तो दूर की बात, हुआ तो ये कि अदालत ही सिरे से गैर आईनी करार दे दी गई। यहां कोई ये अनहोनी बात नहीं, यानी पाकिस्तान में ये कोई अनहोनी बात नहीं कि किसी डिक्टेटर के बड़े से बड़े जुर्म पर भी कोई कार्रवाई ना हो।
फौज और आईएसआई ने अपने लोगों को सियासत और जुडिशरी में कहां-कहां और किस-किस लेवल तक बिठाया हुआ है, उसकी भी पोल खोलूंगा, लेकिन उससे पहले एक बेहद अहम बात जो यहां पर करनी जरूरी है। दाईं तरफ आपको एक लाल बटन दिख रहा होगा, अगर उस पर सब्सक्राइब लिखा आ रहा है तो प्लीज उसे क्लिक कर दें और साथ में बेल आइकॉन भी दबा दें, जिससे Defence Detective द्वारा अपलोड किए गए हर नए वीडियो की जानकारी आप तक फौरन पहुंच जाए। अच्छा चलिए एक बात बताइए, क्या आपने कभी सुना है कि रॉ ने भारत के आंतरिक मसलों में कभी दखलंदाजी की हो? कभी भारतीय सेना के साथ मिलकर उसने जो भारत की POLITICS है उसमें घुसने की कोशिश की हो?
जवाब है नहीं। लेकिन पाकिस्तान में ऐसा नहीं होता है। पाकिस्तान में फौज के साथ मिलकर आईएसआई सियासत में बहुत भीतर तक घुसी हुई है, यहां तक कि न्यायपालिका भी उनसे बच नहीं पाई है।
वो जज मोहम्मद बशीर जिसने मेरे खिलाफ फैसला दिया, मरियम के खिलाफ फैसला दिया, उसकी कोर्ट से कर्नल बरामद होता है, कर्नल, एक कर्नल। वो कर्नल साहब वहां क्या करने गए थे? कोई पूछे उनसे आप क्या कर रहे थे जज के पास बैठ के? और फिर जज अरशद मलिक ने जो कुछ एतराफ किया है उसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हमारे सर शर्म से झुक गए। ये उन्होंने कहा, अल्फाज लिखे हैं जजमेंट पे कि इसके किरदार से, अरशद मलिक के किरदार से हमारे शर्म से झुक गए हैं, लेकिन फैसला वहीं का वहीं है नवाज शरीफ के खिलाफ। उस पे जमानत भी नहीं मिलती, जमानत भी नहीं मिलती, जज डिसमिस हो गया है, उसको बरतरफ कर दिया है, लेकिन फैसला बरतरफ नहीं हुआ। तो आप अंदाजा कर सकते हैं इससे जस्टिस शौकत सिद्दीकी क्या कह गया। जस्टिस शौकत सिद्दीकी आपको पता ही होगा।
अपनी बार अपनी मां को गवाह करके ये बात कर रहा हूं। आज के इस दौर में आईएसआई पूरी तरह जुडिशल प्रोसीडिंग्स को मैनिपुलेट करने में इन्वॉल्व है। आईएसआई के लोग मुख्तलिफ जगह पहुंचकर अपनी मर्जी के बेंच बनवाते हैं, केसों की मार्किंग होती है। मैं अपनी हाई कोर्ट की बात करता हूं। आईएसआई वालों ने मेरे चीफ जस्टिस को अप्रोच करके कहा कि हमने इलेक्शन तक नवाज शरीफ और उसकी बेटी को बाहर नहीं आने देना, शौकत अजीज सिद्दीकी को बेंच में मत शामिल करो। और मेरे चीफ जस्टिस ने कहा जिस बेंच से आप इजी हैं हम वो बना दें। मुझे ये पता है कि सुप्रीम कोर्ट में किसके जरिए कौन पैगाम लेकर जाता है। मुझे ये पता है कि अकाउंटेबिलिटी कोर्ट की हर रोज की प्रोसीडिंग्स कहां पर जाती रही हैं।
अब जरा आप सोचिए कि आईएसआई अपनी पकड़ को मजबूत रखने के लिए किस हद तक जा सकती है। उसे अपने देश से कोई मतलब नहीं है, उसे मतलब है तो अपनी पावर से, वहां की सियासत पर अपनी पकड़ से, और इसके खिलाफ जो भी बोलता है उसके खिलाफ वो एक्शन ले लेती है।
डर के मारे उसके खिलाफ बोलने से लोग घबराते हैं। जज शौकत ने भी बोला, अंजाम यह हुआ कि उन्हें जज की कुर्सी से हटा दिया गया। ये वो पाकिस्तान का सरकारी आदेश है जो आईएसआई ने जारी करवाया। जज शौकत अजीज सिद्दीकी ने आईएसआई की गुलामी करने से इनकार किया तो उन्हें अपने पद से हाथ धोना पड़ा। पाकिस्तान में हालात इतने खराब हो चुके हैं कि अगर किसी के खिलाफ भी आपने कुछ बोला तो फौरन आपके ऊपर हमला शुरू हो जाता है।
जो लोग रियासत के हवाले से बात करते हैं या न्यूट्रल रहकर बात करते हैं, उनका बात करना भी बहुत मुश्किल हो गया है। अगर हम पीटीआई को या उनकी पॉलिसीज़ पे तनकीद करते हैं तो हमें ये कहा जाएगा कि भाई आप तो नून लीग के या नवाज़ शरीफ से लिफाफे लेते हैं। नवाज़ शरीफ साहब के हक़ में बात करेंगे तो पीटीआई वाले कहेंगे कि भाई ये तो जो है आ, आ, उनसे पैसे लेते हैं। और अगर सबके ख़िलाफ़ बात करेंगे सियासतदानों के तो लोग ये कहेंगे कि भाई ये तो इस्टेब्लिशमेंट का आदमी है। तो समझ नहीं आती कि इंसान कहे तो क्या कहे और जाए तो जाए कहाँ। लेकिन ये ज़रूर है कि कम अज़ कम अपनी राय का इज़हार करते रहना चाहिए। जो कुछ भी दुनिया कहे, दुनिया का तो काम ही कहना है। तो लेकिन हर मुआशरे में ऐसे लोग होते हैं जो कम अज़ कम जो वो हक़ समझते हैं या उसी की बात करते हैं।
आपने ये जो पूरी बातचीत सुनी, ये आपने पाकिस्तानी नेताओं की सुनी, वहां के पूर्व डिप्लोमेट्स की सुनी, वहां के पत्रकारों की सुनी। लेकिन क्या पाकिस्तान की जो आवाम है, क्या उसे भी यही लगता है कि नवाज शरीफ गद्दार हैं और इमरान खान एकदम पाक साफ हैं? सना अमजद यूट्यूबर हैं, वो यूट्यूब पर लोगों से बातचीत करती हैं, ब्लॉग वीडियो ब्लॉग्स बनाती हैं और पाकिस्तान के रहने वाली हैं। तो उन्होंने वहाँ पर कुछ आम लोगों से बात की है, उन्होंने अपने चैनल पर यह वीडियो अपलोड किया है, उसी का एक थोड़ा छोटा सा हिस्सा मैं ले रहा हूँ। इससे देखने के बाद आपको यह साफ हो जाएगा कि क्या नवाज शरीफ और क्या इमरान खान दोनों पाकिस्तान की आवाम के लिए क्या मायने रखते हैं।
आपको क्या लगता है मोदी का दोस्त कौन है, इमरान खान या नवाज शरीफ?
जब दौर नवाज शरीफ का था तो उस वक्त मोदी का यार था नवाज शरीफ। अब जाहिर है हमारी उससे लड़ाई बन रही है कश्मीर की वजह से, तो इमरान खान साहब आज नहीं यार, हो सकता है दो चार महीनों में यार बन जाए, बनेंगे ज़रूर तो फ़ायदा हमें। वो इसलिए कि सारी काश्त सब्जियों की उधर से आती है। जो सब्ज़ी आज तीन सौ रुपये किलो है वो पचास रुपये किलो मिलेगी, India की तरफ से आएगी। तो हम तो कहेंगे हमसाये हमारे मुल्क जितने भी हैं सारे दोस्त होने चाहिए, हम दुश्मन नहीं बनाएंगे, तभी हम भी तरक्की करेंगे।
हमसाया होने के नाते एक दोस्ती होनी चाहिए, क्योंकि एक घर का हमसाया भी गलत हो या सही हो उसके साथ भी बना के रखनी चाहिए। ये तो एक मुल्क का हमसाया है, कोई किसी का दोस्त नहीं होता, ये एक सियासी डिप्लोमेसी है। आज इमरान खान साहब कह रहे हैं कि वो उसका यार है। इससे पहले अगर इमरान खान साहब अपने बयान पे नज़र डालें तो उन्होंने क्या दिए हुए हैं, क्या बयान थे उनके कि जी मोदी आएगा दोबारा जीत के तो हमारा कश्मीर आज़ाद हो जाएगा। कितना आज़ाद हुआ, उल्टा कश्मीर को फंसा दिया। संभल जाए इमरान खान साहब तो इनके लिए अच्छा है, नहीं समझेंगे तो।
इस वक्त जिसकी हुकूमत है, ज़ाहिर है वो अपने आप पर इल्ज़ाम नहीं लगाएगा, दूसरी हुकूमत पर इल्ज़ाम लगाएगा। और ये जो कह रहे हैं इमरान खान के मोदी और इमरान खान, मोदी और नवाज शरीफ एक दूसरे से मिले हुए हैं, ये सरासर इल्ज़ाम बेबुनियाद है।
लेकिन इमरान खान का कहना है कि उनके पास सबूत मौजूद है और उन्होंने सबूतों की बुनियाद पर ये बात की है।
पहले भी कई सबूत इन्होंने दिखाए, वो गलत थे और वो सरासर झूठे थे।
अगर हमसाया मुल्क दोस्त होगा, वहाँ से आमदोरफ्त होगी, तजारत होगी, कुछ ना कुछ दोनों मुल्कों को फ़ायदा होगा। तो इसलिए हम तो चाहते हैं, मैं अपने भी आप पे कहता हूँ, एक जिम्मेदार आदमी हूँ, मैं कहता हूँ हम हमसाए से प्यार होना चाहिए।
न्यूट्रल हो के इलेक्शन हो तो इंशाल्लाह ये दोबारा फिर जीत जाएगा, नवाज शरीफ दोबारा आएगा।
नहीं, उसको हक है अपना बयान देने का, वो कौन सा उसने गद्दारी की, तीन टाइम प्राइम मिनिस्टर है वो, उसे देना चाहिए।
उनकी गवर्नमेंट थी तो कारोबार था, हर चीज़ थी। अगर वो गद्दार थे जैसे भी थे, मुल्क अच्छे तरीके से चल रहा था, अवाम खुशहाल थी। अगर वो गद्दार होता या जो भी होता, उसे मुल्क चलाने का तरीका पता था। एक क्रिकेट खेलने वाला ग्यारह टीम ग्यारह प्लेयर को चलाने वाला, सिर्फ गेंद को ग्यारह बंदों के साथ चलाने वाला मुल्क को कैसे चलाएगा? इतनी अवाम है और ये कहते हैं कि ये चला लेगा, बहुत मुश्किल है।
सबसे बुनियादी जो जो मामला है इमरान खान का कि वो क्रिकेट टीम बनाने में तो शायद कामयाब हो गए हों, लेकिन हुकूमत की जो टीम है उसमें शायद उनको कामयाबी नहीं हुई। इसी वजह से हम देख रहे हैं कि ना सियासी एक अच्छा एक माहौल बन रहा है, बल्कि अब तो यहाँ जो हमारे अपने इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, अपने बिजनेसमैन हैं, उन्होंने पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट से इनकार कर दिया है। कुजा कि हम ये तवक्को रखें कि बाहर से इन्वेस्टमेंट आएगी, तो लोग अपनी इन्वेस्टमेंट्स बाहर लेकर जा रहे हैं क्योंकि सियासी माहौल नहीं बन पा रहा। तो तब तक सियासी माहौल कंजीनियल नहीं होगा, बेहतर नहीं होगा, उसमें बेहतरी नहीं आएगी, आप यकीन रखिए कि पाकिस्तान इक़्तिसादी तौर पे आगे नहीं बढ़ सकता।
तो अब तो आपको पाकिस्तान का मूड जो है वो कुछ समझ में आ रहा होगा, आपको अंदाज़ा लग गया होगा कि इमरान खान और उनकी आका जो पाकिस्तानी फ़ौज है और आईएसआई है वो क्यों इतने बदहवास हो गए हैं, क्यों वो नवाज शरीफ को चाहते हैं कि रॉ का एजेंट घोषित कर दिया जाए और उन्हें गद्दार करार दिया जाए। क्योंकि यही सच्चाई है। मेरी जो एनालिसिस कहती है कि इमरान खान नियाजी बलि का बकरा बनने वाले हैं और फौज और आईएसआई ये सारा अपनी नाकामी का ठीकरा उनके ऊपर फोड़ने वाली है।
और साहब खुद बच जाएगी, कोई इसको हिला नहीं सकता। और इसीलिए वो इसमें भारत और रॉ को लेकर भीतर घुस के आई है, क्योंकि इसी के सहारे वो पाकिस्तानी जनता को अपने झूठ के भ्रमजाल में फंसाएगी, जिससे उसके ऊपर कोई उंगली ना उठा सके। आप इस तस्वीर को देखिए, इसमें वो सारे आर्मी चीफ हैं जो कभी नवाज शरीफ को सलाम ठोकते थे। आप सोचिए, आज उसी बंदे को गद्दार साबित करने पर तुले हुए हैं। भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ का एजेंट बता रहे हैं। ऐसा पाकिस्तान में ही हो सकता है, क्योंकि पाकिस्तानी फौज किसी भी कीमत पर जमहूरियत यानी लोकतंत्र को मजबूत होता नहीं देख सकती, भारत के साथ अच्छे संबंध होना नहीं देख सकती। दोस्तों, वीडियो थोड़ा सा लंबा हो गया, इसके लिए माफी चाहूंगा, लेकिन जो बातें थी और जो चीज़ें वहां पर चल रही हैं, मेरे पास इतना सारा डेटा आ गया, इतनी सारी चीज़ें मैंने देखी, तो उनमें से जो चीज़ें मैं छाट पाया वो बहुत बेहतर थी। मुझे लगा कि ये हमारे पास और पाकिस्तान की जनता के पास ये चीज़ें पहुंचनी चाहिए। अब पाकिस्तान की जनता और पाकिस्तान के लोग जो ये वीडियो देख रहे हैं वो इसको कैसे लेते हैं मुझे नहीं पता, लेकिन इस दौरान जो मैं रिसर्च कर रहा था, इस दौरान मुझे कई चौंकाने वाली जानकारियां भी मिली हैं। और जब मैं इनकी एनालिसिस कर रहा था तो मुझे एक आध और एंगल भी समझ में आया है। तो पाकिस्तानी फ़ौज और आईएसआई की एक बड़ी साजिश की भनक मुझे लग रही है, लेकिन अभी इस पर थोड़ी सी जानकारी है और मैं इस पर और ज़्यादा जानकारियां जुटाऊंगा और अगले वीडियो में एक बड़ी साजिश का खुलासा करूंगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, जवाब आपका हाँ है, तो भाई कम से कम दस लोगों तक तो ये वीडियो पहुंचाइए, क्योंकि सच्चाई पाकिस्तान की हमारे देश के हर लोगों तक पहुंचनी बहुत ज़रूरी है। तो जल्दी ही हाजिर होता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।